इस देवगुड़ी का जैसे कि हम देख पा रहे हैं कि अठारह लाख पचास हज़ार की शासन की राशि से इसका निर्माण किया गया है। तो बस्तर में सात नवंबर को चुनाव है, वोटिंग होगी। इस बीच हम बस्तर संभाग में जगह जगह दौरा कर रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं। तो बस्तर की फ़िलहाल बारह सीटों में अभी कांग्रेस है। इस बार क्या समीकरण बन रहा है, इस पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ यहाँ बस्तर से हमारे रिपोर्टर साथी है अनिमेश पॉल जी। तो हम उनसे पूछते चर्चा करते हैं कि क्या अभी परिदृश्य नज़र आ रहा है और इन बारह सीटों में भाजपा कांग्रेस की कितनी सीटें आएगी इस बार। तो अनिमेश जी बताइए, आपका क्या अनुभव कह रहा है, अभी क्या माहौल नज़र आ रहा है?
देखिए, Chhattisgarh में जो प्रथम चरण के चुनाव हो रहे हैं उसमें बस्तर की 12 विधानसभा सीटों पर भी चुनाव होना है।
हम्म।
इसमें से 11 सीटें ऐसी हैं जो जिसमें आदिवासी जो प्रभाव में रहेंगे, एसटी वर्ग के लिए आरक्षित सीटें, एकमात्र सामान्य सीट जो है वो Jagdalpur विधानसभा की सीट है।
हम्म। जी।
अगर अगर इस चुनाव को देखा जाए तो शुरुआत में जब ये चुनाव की घोषणा हुई थी तब ऐसा लग रहा था शुरुआत में कि कांग्रेस ही यहाँ पर वापस आगे है और आएगी, लेकिन जैसे जैसे चुनाव आगे बढ़ा है और जब यहाँ पे टिकट का वितरण का जब बात आया, जब टिकट की यहाँ पे देने की बात आई तो कई सीटों पर कांग्रेस की आपसी लड़ाई जो चल रही थी वो खुलकर बाहर आ गई।
आगे है। हम्म। हम्म। हम्म।
इसमें टी एस सिंहदेव और मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के बीच जो Chhattisgarh की सियासत को लेकर जो बात शुरू में सामने आई थी कि ढाई ढाई साल का कार्यकाल रहेगा, जो हुआ नहीं, और इसको लेकर जो सिंहदेव समर्थकों में जो असंतोष था वो कहीं ना कहीं अंदर था ही।
हम्म।
जब पार्टी का टिकट देने की बारी आई तो आज की स्थिति ये है कि बस्तर के 12 में से 5 विधायकों को बदला गया, जिसमें से Jagdalpur सीट पे विधायक बदले गए, इसके अलावा अंतागढ़ सीट पे विधायक को बदलना पड़ा है, और आपके दंतेवाड़ा में भी विधायक बदले हैं,
हम्म। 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 हम्म।
आपके कांकेर सीट पे विधायक बदले हैं। तो ये जो समीकरण बना, तो इसके बाद जो खींचतान बाहर आई और आज की स्थिति में तब वो जो प्रचार आगे बढ़ता गया बढ़ता गया, इस वक्त में जो स्थिति दिख रही है कि कम से कम 5 सीटों पर भाजपा यहाँ पर मजबूत स्थिति में है, जो कि चुनाव चुनाव की शुरुआत में लग नहीं रहा था कि ऐसा स्थिति आएगा।
मजबूत स्थिति। हम्म। हम्म हम्म।
आज की स्थिति में अंतागढ़ में निर्दलीय खड़े हो चुके हैं वहाँ के विधायक अनूप नाग,
दो पू, दो पूर्व विधायक है वहाँ पर, एक अनूप नाग है और एक मंतूराम पवार जो पहले कांग्रेस के विधायक थे।
दूसरा मंतूराम पवार है, और जो खींचतान नारायणपुर सीट में मतांतरण को लेकर विवाद शुरू हुआ था, तो मतांतरण जो विवाद वहाँ पर हुआ, जिस तरह से दंगे हुए या फिर वहाँ पे मारपीट हुई, आपसी खींचतान हुआ, वहाँ पे निर्दलीय जो है फूल सिंह कचलाम एक प्रत्याशी वहाँ पर सीपीआई से खड़े हुए, सॉरी निर्दलीय बोल रहा था, सीपीआई से खड़े हुए हैं, जिनको समर्थन मतांतरित समुदाय का मिल चुका है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। मिल चुका है।
तो वहाँ त्रिकोणीय मुकाबला हो गया और उसका फ़ायदा सीधा सीधा केदार कश्यप जो भाजपा से विधायक है उनको जाता दिख रहा है।
हम्म हम्म।
आपका कोंडागांव सीट वो भी इससे प्रभावित हो रहा है और वहाँ पूर्व प्रदेश अध्यक्ष जो है वो वहाँ पर चुनाव लड़ रहे हैं और मंत्री भी हैं अभी वर्तमान में, तो वो सीट भी कहीं ना कहीं माइनस दिख रही है।
हम्म।
दूसरा सबसे जो इम्पोर्टेंट सीट है बस्तर में बात कर रहे हैं, जहाँ पर खींचतान हुई, चित्रकाट चित्रकूट सीट है, प्रदेश अध्यक्ष वर्तमान दीपक बैज वहाँ लड़ रहे हैं और इसके लिए वहाँ पर राजमोहन बेंजाम थी, उनकी टिकट को काटा गया है, तो इसका प्रभाव भी उस सीट पर दिख रहा है और वो सीट भी कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि वहाँ भाजपा को फ़ायदा मिल सकता है आज की स्थिति में।
हम्म। काटा गया।
तो चार पांच सीटें, एक सीट जो बीजापुर सीट है, जिसको पिछले बार जहाँ से महेश गागड़ा लगभग पच्चीस से तीस हज़ार वोट से हारे थे, भाजपा के मंत्री थे, लेकिन इस बार वहाँ पे जो खींचतान मचा है और वहाँ पे स्थिति बनी है, तो वो सीट भी कहीं ना कहीं भाजपा को जाते हुए दिख रही है।
हम्म। हम्म।
तो और ऐसी स्थिति, इस स्थिति में जो भाजपा ने जो दाव खेला था कि अपने चार पूर्व मंत्रियों को उतारने का और साढ़े आठ नए जो प्रत्याशी लाए, तो आज की स्थिति में ये दिख रहा है कि सारे के सारे जो चार पूर्व मंत्री जिनकी रिपीट की गई टिकट, वो कहीं ना कहीं जीत की स्थिति में दिख रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म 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 हम्म।
तो चुनाव आगे बढ़ रहा है, तो ये फ़ायदा वहाँ पे है। एकमात्र जो अलग से पांचवा सीट जो यहाँ पर आपकी काउंट में आई है, ये चार सीटें हो गए ना, तीन, ओ चौथा आया आपका एक,
हम्म। तो अनिमेश जी, अ, कुल मिला के ये कहना चाह रहे हैं कि हम अपने व्यूवर्स को बताना चाहेंगे कि एक बात होती है कि आदमी हारता कब है, जब वो खुद हार जाएगा तो वो कि, किसी और परिस्थिति से नहीं लड़ पाएगा, वो हार जाता है। मतलब आप अपने मन से हार गए। इसी तरह पार्टियों में जब बात होती है तो पार्टी में अगर पार्टी के अंदर ही अंतरकला है और एकजुट नहीं है तो आप हार जाओगे। आप, आपका दुश्मन कोई और नहीं, आप खुद ही अपने दुश्मन कहलाओगे। तो जिन जिन सीटों की अभी बात हो रही है वहाँ पे ऐसी स्थिति बनी है कि आपस में एक नहीं है, तो जाहिर सी बात है कि वो प्रत्याशी का मनोबल कमज़ोर रहेगा और मतदाता भी देखेंगे कि प्रत्याशी और लोग एकजुट नहीं, हम इनको क्यों वोट दें।
हाँ।
तो ऐसी स्थिति में कांग्रेस कुछ जगह पे हारने की कगार पे रहेगी। अब ये तो आ, बाद में पता चलेगा जब मतगणना होगी और रिजल्ट आएंगे, लेकिन अभी का माहौल यही कह रहा है कि भाजपा-कांग्रेस के बीच में, हम ये नहीं, ये, ये नहीं कह रहा है पूरी तरह से कि कांटे की टक्कर है कि बारह सीट में से छः छः सीट हो जाएगी, लेकिन है कि भाजपा मजबूत स्थिति में आ रही है।
कड़ी टक्कर।
तो चलिए हम आपसे और बात करते।